गलत आप नहीं थे गलत तो मैं हूँ जिनको ये पता था कि इस बार भी बनवास होगा आपके चुनाब पहले और भारत के भविस्य का चुनाब बाद में खैर अभी तक बेवफा थे या फिर आगे भी रहना है और हाँ अगर आगे भी रहना है तो बता दो कितने दिन और कित सब्जेक्ट वाइज होगा उसके बारे में बात करेंगे और क्वाइलिफाइंग मार्स क्या है यह भी बात करने वाले कटफ और लास्ट में खुस खबरी भी हम लोग चलने आएंगे ठीक है लेकिन उससे पहले चैनल का एक बार सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो का एक ब महराथन अप्लोड किया था साथ गंटे का आपका अरिजनिंग का महराथन हैं पचास सवाल आपके रहने वाले हैं 200 नंबर का आपका सवाल होने वाला पूरा का पूरा तो यह जाकर देखने ना इसका लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है अब यहां ज करना पड़ेगा तीन महने इंतिजार करने का मतलब है कि जून समझ रहे हो चार जून को रिजल्ट आएगा तो इनका विवस्था पहले से अगर अच्छा हो तो जुलाई या फिर अगस्त में एक्जाम ले लेंगे क्या और जुलाई या फिर अगस्त में एक्जाम ले लेंगे अगर विवस्था में किसी परकार का कमी रहता है अगर सेंटर बगरा नहीं होता है तो यह हो सकता है कि एक्जाम आपका आगस्त से सेप्टेमबर तक चला जाएगा अब तुम एक बात बता ना लोगसभा का चुनाब का र इधान सवा का चुनाब होगा तो यह जनवरी से लेकर फरवरी तक में हो जाएगा ठीक है उसके बाद इनका जो आचार सहीता होगा वो आपका नमंबर से ही लगना स्टार्ट हो जाएगा मतलब इनको नमंबर से पहले किसी भी हालत में एक्जाम लेना पड़ेगा और जो बची हुई वैकेंसी है जैसे बिहार SSC, CGL4 की वैकेंसी है दरोगा की वैकेंसी और भी जितनी भी वैकेंसी है इनको वहाँ पे देना पड़ेगा तभी ये वोट का थोड़ा सा जो पिटारा होता है अपने इधर खीच सकेंगे ठीक है तो ये इन्होंने एक कर सकते हो मौक टेस्ट लगा सकते हो या फिर उसका अनलेसिस कर सकते हो ठीक है चलिए अगर हम लोग बात करेंगे यहां पे खुसकबरी के बारे में मैं फ़ड़ा पहले ही बात कर लेता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों के अंदर बेचैनी सा होगा कि आप हमें से शिपा रहे हो अभी जो अग्जामनेसंट डीट है आपका वह हो सकता है जुलाई से लेकर सप्टेमबरग कराकता है ऐसलिए मैंने 100 छैलेंज रखा है हांडरेंब का चैलेंज रखने का मतलब म्तलब क्या है कि यह Amok pre percent Samaf सब्सक्राइं कि दियुक्ष पो देंना क्योंकि कुशन का लिएबल बहुत अच्छा है सारह का सारा जो took वह आपका प्रिवेस एर कोष्चन है ठीक है तो जो भी आपके चाप्टर्स होते ऐसा नहीं कि ससी में Direction कुछ और पूछा जाता है और आपके बिहार सही में कुछ और पूछा जाएगा आपके चाप्टर 30 से 32 चाप्टर रिज्मिंग में है और उस 30-32 चाप्टर से 50 सवाल अगर पूछा जाएगा तो कहीं ने कहीं सवाल किसे ने किसी चाप्टर से तो रिपीट होने वाला यह सारे लोगों को पता है तो यह आपका 100 डे का चालेंज है मतलब चल रहा है चालेंज यह आपका स्टार्ट ह इसमें मैंने क्लॉकend कराया है है काइलेंडर काइल गूपिलीट कराया है और आज साम रात आज रात नो बजए आपका क्लासिफेकेशं हम लोगे स्टार्ट करने वाले चाप्रसCr sugary यहां पे स्टार्ट कर रहा है चंप्र वाइस कहने का मतलब एक चाप्टर है सब्सक्राइब कर लेते हैं इसके स्लेवस के बारे में रहा है यहां पर यह बार हजार 1199 पोस्ट की वैकेंसी थी सारे लोगों को पता है अक्ट्वर में नोटिफिकेशन आया था बहुत ज्यादा समय हो गया है और यह आपका अपरील चल रहा है अपरील लास्ट ही है आपका तो भाई पिछले साल तो आपका 2014 में vacancy आया और 2022 में इन्होंने पूरा का पूरा final कराया है तो 14 और 20, 6 साल इधर 2 साल, 8 साल का समय लगा था और इस बार बनवास पता नहीं होगा या नहीं होगा क्या ही पता है लेकिन तयारी नहीं छोड़ना है, हर एक कोश्चन आपके 4 marks के होने वाले यह सारे लोग को पता है multiple choice कोश्चन होगा, PT के बारे में अगर बात करें भाई तो PT में आपका general studies है general science and mathematics है, आपका reasoning, मतलब 3 category में इन्होंने divide किया है 50 question आपके कहां से आने वाले है, general study से आने वाले है 25-25 सवाल आपके कहां से, maths और आपके science से आने वाले है और पूरे के पूरे 50 सवाल जो है, वो reasoning से आने वाले है इसलिए मैंने कहा था कि आप 9 बज़े वाला session attend करना बहुत जादा जरूरी है आप सारे लोगों के लिए, एक बार channel को subscribe कर लिजएगा वीडियो को share करते रहेगा थोड़ा से, ठीक है total number of question कितने 100 और number of marks कितने आपका तो 600 मतलब, 1500 question और 600 marks के आपके पूरे के पूरे examination होने वाले यह 2 घंटा 15 मिनट का समय आपको दिया जाएगा, ठीक है, चलिए, आगे चलते हैं, अगर आगे हम लोग देखेंगे इसका पीडियाप सही तो टेलेग्राम चैनल जाइन कर लेना, अगर हम लोग बात करें यहाँ पे जर्नल स्टडी के बारे में, जर्नल स्टडी के बारे में बात करें तो current, फिर इंडन, history, physical, आपका features, climate and डेमोग्राफी, आपका economic and social development, आपका property, elevation आपका economic planning है, यह सारा का सारा topic आप से पूछा जाएगा और यह सारे topic के इसाफ से आपको revision करना है, या फिर आपको तयारी करना है, ठीक है बाई, journal study के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, आगे आ जाईएगा, आगे आ जाईएगा, तो यह आपका जो syllabus है, वो आपका journal science का है, physics में क्या-क्या पूछा जाएगा, biology का है, biology में क्या- आजाईए, आपका जो math का syllabus है, वो आपका क्या-क्या पूछा जाएगा, number system है, यह सारा topic आप एक बार देख लीजेगा, तो बहुत जादा आसानी होगा त्यारी करने में, और क्या आप से छूटा है, और किन chapters का आपको तयारी करना है, ठीक है, यह आपका reasoning का है, फोकसल का कवर होता है, डेली का, ठीक है, तो आप इसको भी cover कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए, यह आपका हिंदी का syllabus है, ठीक है, अब यह आपका मेंस का syllabus है, जो में, 2024 का जो आपका बिहार एससे के exam होने वाला है, उसका मेंस का syllabus, subject क्या है, इसमें आपका paper 1 में जीए है, ह इंदी language है, mental ability test है, आपका general mathematics है, और आपका science होने वाला है, ठीक है, यह 100 question है, यह 400 question है, यह 400 number का, यह 600 number का, दोनों के लिए अलाग लग 2 घंटे 15 मिनट का समय आपको दिया जागा, ऐसा इन्होंने लिखा था, ठीक है, तो इन सारे बातों पे यहाँ पे चर्चा जैसे हम ल qualifying nature यहाँ पे दिया गया है, मार्क सापका दिया गया है, जैनरल कंडिकेरी वाले के लिए आपको 40% लाना, 40% लाना बहुत ज्यादा आनिवार है, जैसे 16 number का आपका यह पुड़े exam है, तो 64 आपका है, तो 64 कितना 24, 240 plus number आपको qualifying के लिए लाना पड़ेगा, 36.5% आपका OBC के इसके बाद EBC के लिए आपका 34% है, और फिर schedule class SCST के लिए आपका 32% है, आपका women all category के लिए आपका 32% है, और handicapped वगरा के लिए 32% दिया गया है, तो यह आपका qualifying मार्क सापको होना चाहिए, इसी तरीके से आप अपना जो भी exam या फिर mock test वगरा देते हैं, जो आप test लगात इस्टेनोग्राफर का result दिया, आठ मई से उनका ये test, skill test होने वाला है, तो हो सकता है, बिहार SCC ने बोला तीन महिना इंतजार करो, तो जुलाई से पूरा का पूरा examination आपका start हो जाएगा, ठीक है, तो तयारी करना बिल्कुल नहीं भूलेगा, क्योंकि एक चीज बहुत ज लगता है, टेलीग्राम चैनल हमारा ये है, आप यहाँ पर जॉइन कर सकते हैं, और दूसरा, अगर किसी भी तरीके का आपको पीडियो वागरा, नोटिस वागरा चाहिए, या फिर subject का हो या फिर यह जो मैंने आपको बताया है, तो आप इस नमबर पर मैसेस कर सकते हैं, और इस नमबर पर एक ग्रूप है, हमारा इस ग्रूप को जॉइन कर लीजिएगा, इस ग्रूप को जॉइन कर लीजिएगा, इसमें हम लोग सारी तरीके के जो भी बाते होते हैं, एक्जाम से रेलेटर हम लोग आपस में बात करते हैं, ठीक है, तो कैसा लगए वडियो है, विडियो को शेयर करेंगा तब तक लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद